नमस्कार, मैं हूं RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे वंस अपॉन ए क्राइम की। Once upon a crime Hoichoi की सीरीज़ है। होईछोई की ऐप पर या उसकी वेबसाइट पर, वोडाफोन प्ले ऐप पर या एयरटेल एक्सट्रीम पर आप इस सीरीज़ को देख सकते हैं। इसके राइटर डायरेक्टर हैं सौरभ चक्रवर्ती। तो दोस्तों, इस सीरीज़ में जो सबसे खास बात है वो है इसकी कहानी। बहुत ही शानदार स्टोरी लाइन है। तो अब मैं स्टोरी लाइन के बारे में और दूसरी जो चीज़ें हैं उसके बारे में एक एक करके बात करता हूँ। स्टोरी है यहाँ एक राइटर की। राइटर का नाम है स्वगतो सिन्हा और वो अमेरिका में रह रहे हैं अपने परिवार के साथ। लेकिन होता यह है कि स्वागतो अल्जाइमर से पीड़ित हो जाते हैं और वो नहीं चाहते कि उनकी बीमारी का पता किसी को भी चले, क्योंकि जो पब्लिशर्स हैं उनके साथ इनके बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट हैं। और फिर वो अपना इलाज करवाने के लिए आ जाते हैं कलकत्ता, जहां उनके मित्र हैं अमिताभ। और अमिताभ जो हैं वो एक डॉक्टर हैं। स्वागतो चाहते हैं कि अमिताभ से ही उनका इलाज हो ताकि ये बात किसी को पता न चले। लेकिन स्वागतो जब अपनी फैमिली के साथ कलकत्ता आते हैं तो एक से एक घटनाएं शुरू हो जाती हैं। कहानी शुरू हुई थी अल्जाइमर से, लेकिन फिर आप यहाँ देखते हैं कि होलोसिनेशन भी हो जाता है या कहीं भूत प्रेत की भी बातें आती हैं। कहानी एक एक करके अलग-अलग मोड़ लेती है और इसके साथ आप बंधे से रहते हैं। बहुत ही शानदार कहानी यहाँ कही गई है। प्रस्तुतिकरण भी बहुत ही अच्छा है। इसके बाद होता क्या है स्वागतो सिन्हा के साथ और ये जो घटनाएं हो रही हैं उसका राज क्या है, ये तो आप इस सीरीज़ में ही देखेंगे। लेकिन अगर बात करें प्रस्तुतिकरण की तो बहुत शानदार तरीके से ये कहानी प्रस्तुत की गई है। इतनी बेहतरीन ये है कि आप कभी तो ये हो सकता है कि सस्पेंस में बंधे रहे, कुर्सी से चिपकते रह जाए, या कभी आपको ऐसा शौक लग जा सकता है कि आप उछल जाए कुर्सी से। बहुत ही शानदार सीरीज है ये और बहुत अच्छे तरीके से प्रस्तुत की गई। अभिनेताओं का इसमें भी बहुत योगदान रहा है। देखिए, रजत कपूर है स्वागतो सिन्हा के रोल में और रजत कपूर एक बेहतरीन कलाकार हैं, ये आप सब जानते ही हैं। रजत कपूर के जो दोस्त हैं डॉक्टर अमिताभ, डॉक्टर अमिताभ की भूमिका में है सुब्रत दत्ता, वो भी बेहतरीन कलाकार हैं। जो दूसरे अन्य कलाकार हैं जैसे पायल सरकार को आप देखते हैं, मुमताज़ सरकार, कौशिक राय या सलोनी पांडे, ये सारे कलाकार अपने किरदारों में बहुत ही फिट बैठे हैं और बहुत अच्छा इन्होंने अभिनय किया है। जो दूसरे पहलू होते हैं जैसे कि यहाँ आप देखिए कि बैकग्राउंड स्कोर बहुत ही शानदार है। जिस तरह से ये कहानी कही गई है और जिस तरह से कभी-कभी वो सीन बहुत इंटेंस हो जाते हैं, उसके हिसाब से बैकग्राउंड स्कोर बहुत ही अच्छा यहाँ है। यहाँ म्यूज़िक और बैकग्राउंड स्कोर है अमित बोस और यश गुप्ता का। सिनेमेटोग्राफी है शुभदीप डे की, वो भी बहुत अच्छी है। एडिटिंग भी अच्छी है अभिनव दास गुप्ता की। बस एक छोटी सी चीज़ जो थोड़ी सी खटकती है वो ये है कि जो ये सीरीज़ है, हालांकि पहले बांग्ला में बनी होगी और फिर बाद में इसका हिंदी आया होगा, लेकिन जो भी कलाकार हैं उनके डायलॉग डिलीवरी में आपको एक Bengali एक्सेंट लगता है, महसूस होता है। जैसे कि अगर आप देखते हैं हिंदी में इस सीरीज़ को और अमिताभ को बार बार अमिताभो कहा जा रहा है तो थोड़ा सा अजीब लगता है, लेकिन हाँ ठीक है, इतना चलता है। बाकी जो कहानी अच्छी है और दूसरे एस्पेक्ट अच्छे हैं तो आपको ये इतना बुरा नहीं लगेगा, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर के बात यह है कि वंस अपॉन ए क्राइम एक बहुत अच्छी सीरीज़ है और बहुत अनएक्सपेक्टेड सीरीज़ है। जिस तरह की सीरीज़ होईछोई बनाते रहे हैं उसके हिसाब से एक बहुत बड़ा सरप्राइज है और आपके पास अगर टाइम हो तो इस सीरीज़ को आपको ज़रूर देखना चाहिए, बहुत मज़ा आएगा आपको देख करके। सात एपिसोड है, बाईस से लेकर के उनतीस मिनट तक, तो बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला है इसे देखने के लिए। तो दोस्तों वंस अपॉन ए क्राइम के बारे में आज इतनी ही चर्चा है। आगे किसी और ऐप, किसी और सीरीज, किसी और हॉट टॉपिक को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोज, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करिएगा, सब्सक्राइब अभी भी किया है तो बेल आइकन भी दबाइएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।